भाई के फैंस के लिए आई है खुश खबरी शुरू हो गई है सल्मान खान की फिल्म राधे की शूटिंग भाईजान ने दिखाया है अपना दमदार उतार एक्टर सल्मान खान ने संडे को पोस्ट कर फैंस को बताया कि उन्होंने राधे यॉर मोस्ट वॉंटेड भाई फिल्म की शूटिंग शुरू कर दी है सल्मान खान मार्च में लॉकडाउन की होशना से पहले प्रभु देवा के डिरिक्शन में बन रही इस फिल्म की शूटिंग ही कर रहे थी भाईजान की इस फिल्म के लिए दर्शक उनका बेसबरी से इंतजार कर रहा है एक्टर सल्मान खान ने इंस्टाग्राम पर फिल्म के सेट की तस्वीर साजा की जिसमें वो काली जैकेट पहने हुए कैमरे से मूँ फेर कर खड़े उन्होंने तस्वीर के साथ लिखा साड़े च्छे महीने बाद शूटिंग पर लौटाओ फिल्म अगले साल 22 माई को रिलीज होगी फिल्म में सल्मान खान के साथ आक्टरिस दिशा पाटने नज़र आएंगी जो भारत में उनके साथ काम कर चुकी है फिल्म के दो गानों की शूटिंग और लगभग पांच दिनों का काम अभी बाकी है कोरोना संकट के समय साथानी बरतते वे टीम ने यातरा से बचने के लिए स्टूडियों के करीब एक होटल को बुक करा लिया ताकि वो स्टूडियों के पास रह सकें सुरक्षा के लिए आज से टीम के किसी भी सदस्य को बाहरी लोगों से मिलने की अन्वती नहीं फिल्म राधे की प्रडक्शन टीम के करीबी सूत्रों ने बताया कि पूरी टीम का COVID-19 टेस्ट किया गया जिसमें से कोई भी COVID-19 पॉजिटिव नहीं पाया गया दूसरा टेस्ट अमित अभिनेता और प्रमु टीम के सदस्यों सहित सेट के करीब रहने वाले लोगों का होगा करमचारियों को एक विशेश स्टूडियो के माध्यम से नियमों के बारे में जानकारी भी दी जाएगी ताकि अंतिम शणों में ध्रम की इस्थिति ना पैदा सलमान ने सेट पर पूरी तरह सावधानी बरतने पर जोर दिया उनका स्वजाव है कि सेट पर एक डॉक्टर के अलावा एक विशेश टीम मौझूद रहे तो अब ऐसा ही होगा ये विशेश टीम सुनिश्चित करेगी कि सेट पर स्वच्चता का ध्यान रखा जा रहा है य कि सेट रहा है ये ये सुनिश्च का वा येале